आज से कुछ ही दिन पहले की बात है, यूएन के द्वारा एक रिपोर्ट को पेश किया गया था जिसमें कि they had mentioned कि भारत की जो व्यापार को लेकर डिपेंडेंस है वो यूरोपियन यूनियन और चाइना इन दोनों के ही ऊपर पिछले एक साल में बढ़ चुकी है। यहाँ पर आप देख पाएंगे according to the UN report इन्होंने बोला कि इंडिया की जो रिलायंस है वो ईयू और चाइना दोनों के ही ऊपर 1.2% के आसपास से बढ़ चुकी है। जब ये रिपोर्ट सामने आई, इंडिया ने इस रिपोर्ट को लेकर कोई भी टिप्पणी पेश नहीं करी, लेकिन कुछ दिनों के बाद इंडिया की जो कॉमर्स मिनिस्ट्री है उनके द्वारा एक ऑफिशियल कमेंट इस चीज़ को लेकर यहाँ पे पेश किया गया है, जिसमें कि उन्होंने नंबर वन इस रिपोर्ट के आंकड़ों को रिजेक्ट किया है और साथ में ये भी कहा है कि पिछले एक वर्ष में जो हमारा ट्रेड परफॉर्मेंस रहा है with European Union and with China वो असल में इंडिया के फेवर में हमें देखने को मिला है। यहाँ पर बल्कि इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा इस चीज़ को लेकर अपने आंकड़े भी बताए गए हैं। उन्होंने चाइना के केस में कहा कि हमारे जो इंपोर्ट्स हैं, मतलब कि जो इंडिया चाइना से इंपोर्ट्स मंगवाता है उसमें असल में थ्री परसेंट की गिरावट देखने को मिली है और अगर एक्सपोर्ट्स की बात करते हैं तो चाइना को जाने वाला जो सामान है उसमें हमें seven percent, in fact seven point one percent की हमें जो है बढ़ोतरी देखने को मिली है। और इवन यूरोपियन यूनियन में भी जो हमारे जाने वाले एक्सपोर्ट्स हैं उसमें भी हमें टू पॉइंट वन परसेंट के आसपास का जो राइज है वो देखने को मिला है। बात करेंगे इस पूरी रिपोर्ट के बारे में। सबसे पहले यूएन ने क्या कहा, उसके बाद इंडिया ने अपने यहाँ पर रिपोर्ट में क्या चीज़ कही है उसके बारे में समझा जाएगा और ये जो आंकड़ों को लेके मिसमैच हो रहा है इसको भी समझने का प्रयास करेंगे, because UN अपनी रिपोर्ट में ये बोलता है कि हमारे जो ये आंकड़े हैं हमने भी नेशनल स्टैटिस्टिक्स के ही आधार पे इन आंकड़ों को सामने रखा है, लेकिन इंडिया का ये कहना है कि ये आंकड़े यहाँ पर गलत हैं। बात करेंगे डिटेल में एग्जैक्टली क्या देखने को मिला है। आइए शुरू करते हैं दोस्तों मेरे साथ। मेरा नाम है अनिरुद्ध। यदि आप लोग हमें फॉलो करना चाहते हैं, हमारे लेक्चर्स के अपडेट्स को प्राप्त करना चाहते हैं तो यहाँ पर दिए गए Telegram चैनल्स के माध्यम से ऐसा कर सकते हैं। आगे बढ़ने से पहले आप सभी को बताना चाहूँगा कि Unacademy अब ऑनलाइन के साथ साथ ऑफलाइन में भी अपने सेंटर्स को लेकर आ चुकी है, जिसमें कि दोस्तों अब नए सेंटर्स हमारे नई दिल्ली के करोलबाग में, नई दिल्ली के Mukherjee Nagar में और साथ में उत्तर प्रदेश के Prayagraj में आ चुके हैं। इन सभी सेंटर्स में हम लोग आपके लिए 2025 एवं 2026 के जो फाउंडेशन प्रोग्राम्स हैं उनको रन कर रहे हैं। अगर आपने इनमें एनरोल नहीं किया है और आप एनरोल करने में इंटरेस्टेड हैं तो या तो आप सेंटर को विजिट कर सकते हैं, नीचे दिए गए फ़ोन नंबर पर फ़ोन भी कर सकते हैं, या सबसे आसान तरीका है नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक बिटली लिंक पे जाकर के क्लिक करना है, जहां पर अपनी कुछ डिटेल्स भरनी है, मेरा नाम चूज करना है और उसके बेसिस पे आपको डिस्काउंट्स भी अवेलेबल करवाए जाएंगे और हमारी जो टीम है वो आपको टेलीफोनिक काउंसलिंग भी अवेलेबल करवाएगी, सो that जो भी आपकी डाउट्स हैं उनको इमीडिएटली सॉल्व करवाया जाए और आपके एनरोलमेंट प्रोसेस को और भी सिंप्लीफाई करवाया जा सके।
All right, directly coming to the UN report, तो यूएन ने अपनी रिपोर्ट में बेसिकली क्या कहा है कि इंडिया की जो ट्रेड डिपेंडेंस है over China and European Union ये 2023 में 1.2% से बढ़ी है, मतलब चाइना के ही ऊपर 1.2% और यूरोपियन यूनियन के भी ऊपर 1.2% से हमें बढ़ती हुई देखने को मिली है। साथ में इन्होंने कहा कि सऊदी अरेबिया के ऊपर भारत की जो रिलायंस है वो 0.6% से कम हुई है और इसका रीज़न वही है क्योंकि बहुत सारा कच्चा तेल जो कि पहले सऊदी से आता था वो भारत अब रशिया से मंगवाना शुरू कर चुका है, तो इसकी वजह से हमें ये वाला जो पैटर्न शिफ्ट है ये देखने को मिला है। बाय द वे यूएन की जो रिपोर्ट है ये किसने रिलीज करी है, तो यूएन की ही एक संस्था है जिसका नाम है यूएनसीटीएडी, जिसका फुल फॉर्म है United Nations Conference on Trade and Development. इसके द्वारा इस रिपोर्ट को यहाँ पे पेश किया गया है। लेकिन कुछ ही दिनों के बाद गवर्नमेंट ने इस रिपोर्ट को यहाँ पे खारिज कर दिया है। इन्होंने कहा the current observation of increasing India trade dependence may carry negative connotation. साथ में कहा कि डिटेल एनालिटिक्स रिवील करती हैं कि जो ट्रेड डायनामिक्स हुए हैं वो इंडिया के फेवर में हमें देखने को मिले हैं। और यहीं पर कहा कि हमारे इंपोर्ट्स चाइना से 3% गिर चुके हैं और हमारे जो एक्सपोर्ट्स हैं चाइना को वो 7.1% बढ़ चुके हैं और ईयू को भी हमारे जो एक्सपोर्ट्स हैं वो ऑलमोस्ट 2.1% बढ़ चुके हैं। यहाँ पर मिनिस्ट्री के द्वारा क्लैरिफिकेशन साथ में ये भी दी गई कि इसमें कोई दो राय नहीं कि ईयू से आने वाले जो हमारे इंपोर्ट्स हैं वो इंक्रीज हुए हैं, लेकिन उसके पीछे भी कारण है। इंडिया ने कहा कि इंडिया के जो इंपोर्ट्स हैं यूरोपियन यूनियन से ऑलमोस्ट 10% के आसपास से बढ़े हैं, लेकिन वहां पर मेंशन किया गया कि इंडिया के द्वारा जो इंपोर्ट्स को मंगवाया गया है वो मेनली कैपिटल गुड्स हैं या फिर इंटरमीडिएट गुड्स हैं या फिर रॉ मटेरियल्स हैं, जिनको कि आगे इंडिया अपने मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेसेस में इनपुट्स की ही तरह इस्तेमाल करती है। यहाँ पर बल्कि इंडिया ने साथ में ये भी बोला कि मैक्सिमम जो इंपोर्ट्स जो कि हमें यूरोपियन यूनियन से पिछले 2023 वाले वर्ष में देखने को मिले हैं वो या तो टेलीफोन सेट्स के हैं, टेलीफोन्स फॉर सेलुलर नेटवर्क्स के हैं, ये सब चीज़ों को मंगवाया गया है जिसका अल्टीमेटली इस्तेमाल इंडिया कर रहा है अपने मोबाइल मैन्युफैक्चरिंग को बढ़ाने के लिए, अपने स्मार्टफोन्स के मैन्युफैक्चरिंग को बढ़ाने के लिए। और यहीं पर इंडिया ने साथ में इस डेटा को और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग करने के लिए बताया भी कि हमारे जो स्मार्टफोन्स का एक्सपोर्ट है वो भी आप देख सकते हैं कि 2023 के कैलेंडर ईयर में ऑलमोस्ट 98% से बढ़ा है, मतलब कि ऑलमोस्ट दो गुना ही हो चुका है, जो कि हम लोग इसीलिए जो ये वाली चीज़ें हैं जो कि इन स्मार्टफोन्स को बनाने में इस्तेमाल होती हैं उनको यूरोपियन यूनियन से हम लोग मंगवा रहे हैं। आई थिंक इसके बारे में तो हम कितना कुछ देख भी चुके हैं। पिछले एक वर्ष में अगर आप देखेंगे तो मोबाइल फ़ोन्स की मैन्युफैक्चरिंग इंडिया में बहुत बढ़ चुकी है। जस्ट एक डेटा सामने आया था कि पिछले 10 वर्षों में मोबाइल मोबाइल फ़ोन की जो मैन्युफैक्चरिंग है वो 21 टाइम्स बढ़ चुकी है। और साथ में ये भी बताया गया है कि अब जो हमारी डोमेस्टिक डिमांड है 97% ऑफ our domestic demand उसकी मैन्युफैक्चरिंग इंडिया में ही होती है और 30% के आसपास हम लोग टोटल स्मार्टफोन प्रोडक्शन में से हम लोग उसको एक्सपोर्ट भी कर रहे हैं। तो यहाँ पर तो इंडिया ने यूरोपियन यूनियन को लेकर तो डेटा को जस्टिफाई कर दिया है। नाउ रही बात चाइना की, तो यहाँ पर कहानी थोड़ी अलग आती है। यहाँ पर बेसिकली इंडिया ने क्या कहा है कि देखिए जो ये नंबर्स में हमें डिस्क्रिपेंसी देखने को मिलती है ये पहली बार नहीं हुई है। 21-22 में भी डिस्क्रिपेंसी थी, 22-23 में भी डिस्क्रिपेंसी है और अब 23-24 में भी हमें डिस्क्रिपेंसी देखने को मिल रही है। यहाँ पर अगर हम इंडिया के पर्सपेक्टिव से देखें तो अकॉर्डिंग टू इंडिया जो टोटल व्यापार इंडिया और चाइना के बीच में हो रहा है वो 95-99 बिलियन डॉलर्स के आसपास है। लेकिन अकॉर्डिंग टू चाइना जो टोटल व्यापार है वो 110, 115, 117 बिलियन डॉलर के आसपास है। मतलब कि डिस्क्रिपेंसी हमें हर साल ही कुछ ना कुछ देखने को मिल रही है। नाउ यहाँ पर इंडिया ने इस चीज़ को लेकर क्या कहा है, देखिए चाइना तो ये बोलता है कि बेसिकली जो ये डिस्क्रिपेंसी आ रही है because of different statistical measurement scales की वजह से हमें ये डिस्क्रिपेंसी आ रही है। लेकिन कॉमर्स मिनिस्ट्री का ये कहना है कि इंडियन फिगर्स में कोई मैनिपुलेशन पॉसिबल नहीं है। वहीं अगर हम चाइना की बात करते हैं तो सभी जानते हैं कि ये बहुत ही ओपेक मैनर में काम करते हैं, तो उनके जो आंकड़े हैं वो ट्रस्टवर्दी नहीं माने जा सकते। साथ में इंडिया ने यह भी कहा कि यूएस गवर्नमेंट भी अपने कुछ आंकड़े कैलकुलेट करती है with respect to India and China, और यूएस गवर्नमेंट की भी जो फिगर्स हैं वो भी इंडिया की फिगर्स के ही हमें काफ़ी ज़्यादा नज़दीक देखने को मिलती हैं। साथ में इंडिया ने इनफैक्ट ये भी कहा कि देर आर वेरियस कंसर्न्स, यहाँ पर यह भी पॉसिबल है कि जो चाइना के कई सारे जो एक्सपोर्टर्स हैं वो unfair cross border trade practices में इन्वॉल्व हो रहे हैं, जिसकी वजह से ये हमें जो ये टेढ़ा मेढ़ा डेटा देखने को मिल रहा है। देयर इज अ पॉसिबिलिटी कि वहाँ का जो एक्सपोर्टर है वो ओवर इनवॉइसिंग कर रहा हो। There is also a possibility कि वहाँ का जो एक्सपोर्टर है वो इंडिया में डंपिंग कर रहा हो। तो ये सब चीज़ों के चलते भी जो चाइना से एक्सपोर्ट्स इंडिया की तरफ आ रहे हैं उसको लेकर कहा जा रहा है कि the numbers might be higher. In fact India ने यहां पर यह भी कहा है कि मेथोडोलॉजी में एक और डिफरेंस भी देखने को मिलता है। जो मेथोडोलॉजी है वो मेनली दो तरह की होती है अंतर्राष्ट्रीय व्यापार में। एक होती है F O B methodology, that is free on board, and दूसरी होती है C I F methodology which is cost insurance and freight methodology. जो एफ ओ बी मेथोडोलॉजी है वो इंडिया इस्तेमाल करता है, जिसमें कि हम लोग कॉस्ट ऑफ गुड्स को अकाउंट करते हैं and their transportation to the port of departure, केवल उसको काउंट किया जाता है। लेकिन चाइना जो है वो दूसरी मेथोडोलॉजी इस्तेमाल करती है सी I F, जिसमें कि वो लोग एडिशनल कॉस्ट को भी इंक्लूड करते हैं, जैसे कि इंश्योरेंस हुआ, फ्रेट चार्जेस हुए टू द डेस्टिनेशन पोर्ट, इन सब को भी इंक्लूड किया जाता है। And that is also a possibility कि यहाँ पर हमें ये वाला जो वेरिएशन देखने को मिल रहा है। लेकिन इंडिया ने कहा है कि अगर हमारी तरफ से कोई प्रॉब्लम हो रही है, अगर इंडियन ट्रेडर्स अंडर इनवॉइसिंग कर रहे हैं, उसको हम लोग इन्वेस्टिगेट करेंगे, लेकिन ओवरऑल जो हमारा डेटा है वो यहाँ पर सही है। और इंडिया ने यहाँ पर कुछ एग्जाम्पल्स भी दिए हैं कि चाइना के डेटा में उन्होंने बताया कि एक प्रोडक्ट है जैसे कि डेयरी प्रोड्यूस हुआ, बर्ड्स एग्स हुए, नेचुरल हनी हुआ, इन सब केसेस में चाइना मानता है कि उन्होंने इंडिया को नाइन थाउजेंड डॉलर्स के आसपास का एक्सपोर्ट किया है, लेकिन इंडिया मानता है कि इसमें इंपोर्ट हमें ज़ीरो देखने को मिला है। तो यहाँ पर इंडिया ने बेसिकली यही कहा है कि अगर इस तरह की डिस्क्रिपेंसीज हैं वो तो वो चाइना के डेटा कैलकुलेशन में हमें कुछ ना कुछ मिस्टेक्स देखने को मिली हैं, और अगर इंडिया की तरफ से ऐसी मिस्टेक्स हो रही हैं तो उनको हम लोग डेफिनेटली करेक्ट करने की कोशिश करेंगे ही करेंगे। लेकिन ओवरऑल हमारी जो डिपेंडेंस है वो चाइना के ऊपर बड़ी नहीं है, इनफैक्ट हमें कम होती हुई देखने को मिली है। ये स्टैंड है जो कि कॉमर्स मिनिस्ट्री के द्वारा यहाँ पे लिया गया है। आप लोग इस चीज़ को लेकर क्या सोचते हैं ज़रूर बताएं कॉमेंट सेक्शन में। जाने से पहले दोस्तों बताना चाहूँगा कि यूपीएससी प्रीलिम्स 2024 की अगर आप लोग तैयारी कर रहे हैं तो Unacademy आपके लिए कुछ पॉडकास्ट लेकर आई है, जिनको अगर आपने नहीं देखा है तो ज़रूर देखिए, इनसे आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा, स्पेशली आपके आने वाले प्रीलिम्स एग्जामिनेशन के लिए। Thank you so much for listening, stay tuned and stay safe.